अलो वेलकम आप सभी लोगों का आज के न्यू वीडियो में आज की इस वीडियो में मैं सभी लोगों से बात करने वाला हूँ कि आप अपने PC के अंदर GTA 5 का जो क्रेश है वो किस तरीके से रिमूव कर सकते हो लाइक में आपको इस वीडियो में इस्ट्रोलिशन प्लस एक्जैम्पल बताने वालों कि किस तरीके से आपका गेम क्रेश होता है जब आप अपनी गेम में कुछ मोड्स को इंस्टॉल करते हो जैसे ही आप कुछ मोड्स को इंस्टॉल करते हो अपने GTA 5 में उसी के बाद आप में जब भी नया मोड दालता था GTA 5 में उसले टाइम मेरा गेम क्रेश हो जाता यानि कि पूरा बैक आ जाता मैं तो यार आज की वीडियो में मैं आपको सभी चीज़े बताने वाला हूं कि आपके गेम किस तरीके से क्रेश होता है किस तरीके से आप उसे फिक्स कर सकते हो ए बहुत लोग पूसते हैं कि आपका GTA 5 में ही ते सारे मोड होते हैं फिर यह आपको गेम क्रेश क्यों नहीं करता है हम अपने GTA 5 में जब भी कोई भी एक मोड इस्टोल करते हैं तो हमारा GTA 5 क्रेश हो जाता है या फिर हम बैक आजाते हैं गेम से तो बहुत सारी प्राब्लम्स होती है इसी के चलता ही मैंने सोचा कि एक वीडियो बनानी चाहिए जिसमें आपको बतायाना चाहिए कि आप अपने GTA 5 का जो क्रेश है वो कैसे बिल्कुल रिमूव कर सकते हो लाइक इस तरीके से रिमूव हो जाएगा कि आपको ना कुछ निकाना आपको लाइक आप जितन स्टूरी मोड पर क्लिक करने के बाद ही आप मेरा गेम देखूगे तो किस तरीके से चल रहा है देखो लोडिंग स्टूरी मोड आ चुका है मतलब की आपका गेम हो चुका है पूरा अटक चुका है ठीक है पूरा गेम आपका क्रेश हो चुका है और इसलिके कुछी सेकंड बाद आप गेम से पहार हो जाते हो. आपका गेम बैक हो जाता है. तो यही ऑनला को पोरा का गेम से अशना है. तापही आपका गेम अच्छे से प्रपिर हो पाएगा. तो चलो यार, किस तीज़ का वेट करते हैं, आप निकलते हैं तो इस ट्रॉलीशन की ओर. यह को दिखाएंग अब आपको कि दो फास को आपको डॉनबड लेना है supposed to be one इ सब्डान नो खरते हो ठीक है अब आपको कुछ रही करना है आपको दो फासवे इस दीखेगी इन दोनों को परको एक्सक्राट कर देना ठीक है आपको GTA 5 config में जाना है ठीक है यहाप आप जाओगे तो आपको चार files देखने मिलेगी हम वहारे काम की तो यह दो files ही है अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनना अब आपको क्या करना है कि आपको अपना GTA 5 का जो version है वो पता होना चाहिए अगर आपके बास GTA online है तो आप मैं पहले बता दो मतलब GTA online में अगर आप GTA offline खेलते हो ठीक है तो उस situation में आपको क्या करना है कि आपको latest चूज करना है क्योंकि अभी इस time में देखो कि तो यह version चल रहा है बिल्कुल latest 1.0.224 5.0 ठीक है अब ये तो हो गई बात ठीक है अब आपको करना क्या है आपको अगर आपका एकड़म latest version है तो आपको यह वाला folder सलेट करना है और अगर आपका version पूराना है older version ठीक है तो आपको यह पर बहुत सारे version मिल जाएंगे आपका जो version है वह यहां से आप select करके और file चूस कर सकते हो ठीक है? बट उससे पहले मैं आपको बता दू कि अगर आपको नहीं पता कि आपको अपना version कैसे check करना है तो मैं आपको बता देता हूँ आपको अपना version कैसे check करना है तो आपको आपको GTA 5 के icon पे राइट क्लिक करना है एंड वाप पे उसकी location open करनी है, वो open करने के बाद में आपको यहाप पे GTA 5 दिखेगा, ठीके, GTA 5 बिल्कुल normal दिखा हुआ, जिसका size 60 MB है, तो यहाप पे राइट क्लिक करना है, properties में जाना है, वाप पे जाने के बाद, details में जाना है, एंड यहाप आप देखो कि तो आपका जो product version है आपको दिखेगा, तो यह मेरा बिल्कुल latest version है, तो आप भी इस तरीके से अपना जो version है, वो check कर सकते हो, ठीक है, कोई दिकत आपको नहीं आएगी, मैं पहले ही बिता दू, यह आपका version है, और फिर यहाप पे आप अपना version देख करके, जो है, चूस कर सकते हो, ठ मतलब आपको यह देखना है, कि आपको आपका जो traffic है, वो कितना है, ठीक है, तो अगर आपने बहुत सारे mode install कर रखे है, और बहुत ज़्यादा आपका जो game कर traffic है, बहुत ज़्यादा है, मतलब आपने बहुत सारे mode install करे वे, बहुत सारी files आपने फोल्डर में डाली हुई तो उस सिच्वेशन में बहुत जादा अगर आपने कर रखा है तो आपको लेना है बिल्कुल 5X ट्राफिक वाला और में भी इतना नहीं होता कोई बंदा इतना नहीं करता बट आपको फिर क्या करना है तो यह तो फाइब जो दिखावने है तो यह स्कलेट कर लेना है ठीक है अलग-अलग आपने ट्राफिक के अकोर्डिंग फाइल यह पर चूज कर सकते हो तो मैं तो सजेश्च करूंगा कि भाई 2.5 कि मैं भी यह यूज करता हूं तो पॉइंट नहीं है यह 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 हाई पर जाओ हाई पर जाओगे ना हाई वाली फाइल इस्टोल करोगे तो आपका नहीं होने वाला है यह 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 य करना है जाना है उब कि caller 1 आपको तूल्स में जाना है और GSI मैने सब कर लेहां चालर पर ओपन केमरा यह सब आपको इस्टोल कलेने अपन भी यह था है अब अपको क्या करना है आपको कुछ नहीं करना यह यहाँ पर तीघा का एडित मोड एडित मोड को आपको ओन कर देना है एडित मोड को मैंने सिंपली and data में जाने के बाद में आपको यहाँ पर game config के file दिख जाएगे guys so मेरी game config के file मैंने अभी यहाँ से delete करी थी इसलिए मुझे आप विजीबल नहीं हो रही है लेकिन आपको visible होगी आपको कुछ नहीं करना है आपको आपकी जो game config के file होगी अब क्या करना है इस game config file को simply यहाँ से निकाल के और इस जगह पर लिया आना है ठीक है backup पना लेना थाकि बाद में अगर आपका game crash हो जाता है ना चले तो आप यह वाली file वापस दाल दो ठीक है अब इसके अंतर जो file है यह वाली इसको delete कर दो ठीक है आपको दालनी है अपने drag कर देनी है सिम्पल आपने drag कर देनी है ए और हो गई आपकी file install simply कुछ नहीं कर आपने अब आपका यह काम तो हो गया ठीक है आपने यह file दाल देए अब आपको कुछ नहीं करना एसे close कर देना है और हाँ अब आपको एक फाइल और इस्टोल करनी है वो जो मैं आपको दूसरी फाइल बताई थी ना देखो यह तो होगे अपना जीटीए फाइफ वाला ठीक है अब आपको करना है इसको तो मैं कर देता हूं डिलिट क्योंकि यह हो गई हमारी इंस्टोल अब आपको इस्ट आपको आपको कर देना है तो मैं रिप्लेस कर देता हूं बस हो गया कुछ नहीं सिंपल हो गया तो गया उसके बाद आपको जोए अमना गेम चालू कर देना है और जिसे कि आप देख सकते हो मैंने वना गेम चालू कर दिया है और आप मैं जाता हो स्टोरी मोड के अंदर देखो स्टोरी मोड पर क्लिक करता हूं और यहां पर आ रहा है लोदिंग स्टोरी मोड становится कॉई भी चो है इशु नहीं हो रहा आए देखो बिल्कुल क्रेश नहीं हो रहा है बिल्कुल गेम अटक नहीं रहा है और अब देखते हैं कि हमारा गेम किस तरीके से चलता है सो यूच हो लोड इंग शुरी मोड आ रहा है मैं अपर पर जो है वीडियो कट नहीं करने वाला continue आपको दिखाने वालों की किस तरीके से गेम चल रहा है और कोई क्रेश कोई लैग या फिर कोई भी प्राब्लम तो नहीं आरी है देखो आप खुद देख लो भाई सो गाइस देखो भाई हमारा गेम यहां पर हो चुका है चालू और कोई भी इशू नहीं आई है और मैंने बहुत सारे मोड इस्टोल कर रखे था या पर और मैं जो है कुछ भी आपर अपना मोड यूस कर सकता हूँ जो कोई दिकत नहीं होने वाली है या पर सो काफी लोग बोल रहते हैं कि भाई बहुत बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती है लाइक अकर कोई भी मोड इस्टोल करते है न तो हमारा गेम हो जाता है आप पर क्रेश तो बस आपको कुछ नहीं करना आपको दो फाल दाल देनी आपका जो गेम है वो एक तम स्मूथ चोल दोगा गाईस तो यार यह तो आज की वीडियो में और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो यार अफकोस लाइक करना मत बूला और इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिलती है तो मुझे कमेंट में जरूर बताना और रिस्पोंस देना मत बूला तो आजकी वीडियो में इतना है मिलते अगली वीडियो में ऐसे अच्छी वीडियो के लिए सब्सक्राइब और लाइक जरू का ना मिलते गाइस अगली वीडियो में तब तक के लिए Bye Guys